मेरे चैनल Online Study Hub में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, 10 जुलाई शनिवार यानी कि आज से Mega Survey फर्स्ट आरंभ हो चुका है। आज सिर्फ कक्षा तीसरी और चौथी का Mega Survey हो रहा है और ये Mega Survey हमें avsar app पर ही attempt करना है। जैसे हम और सारे सर्वे avsar app पर अटेंड कर रहे थे, जो डेली सर्वे हमारा आ रहा था, उसी तरह से ये Mega Survey भी avsar app पर ही attempt करना है। और ये कैसे करना है, इसके लिए आपकी सहायता करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। एक और बात बच्चों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और साथ में जो घंटी का निशान है उस पर टच करके उसको भी सेव कर ले, ताकि मेरी जो दूसरी और भी वीडियो आपके पास आए वो सबसे पहले आपके पास ही आए। तो इस तरह से अब देखते हैं किस तरह Mega Survey attempt करना है। इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारे मोबाइल में avsar app डाउनलोड होनी चाहिए और वो अपडेट भी की जानी चाहिए। तो इस प्रकार से हम avsar app को टच करके पहले avsar app को शुरू करेंगे। ये इस तरह से हमारी avsar app है जो वो शुरू हो गई है। उसमें है, इसमें स्टूडेंट और टीचर, तो आपको बच्चों को स्टूडेंट है जो वही सिलेक्ट करना है। ज़्यादातर बच्चों के मोबाइल में avsar app चल रही है, उन्होंने उसको सेव भी किया हुआ है और साथ में उस उन्होंने अपना लॉगिन भी किया हुआ है। लेकिन जिन बच्चों ने लॉगिन नहीं किया हुआ है वो न्यू, अभी न्यू है और उन्होंने avsar app अभी डाउनलोड की है, अभी शुरू की है, तो मैं उन्हें लॉगिन करना भी बताता हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, अपना सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, ये जो यहाँ पे दिख रहा है तो उस, उसको टच करेंगे। यहाँ पर आपके सारे जो डिस्ट्रिक्ट है वो खुल जाएंगे, उसमें से आप अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेंगे। उसके बाद क्या है, उसके बाद है ये सिलेक्ट ब्लॉक, उसको टच करेंगे। उससे क्या होगा, अब आपके जो ज़िले के जितने भी ब्लॉक हैं वो सारे यहाँ पर खुल जाएंगे। उसके बाद क्या आएगा, ये सिलेक्ट स्कूल, तो यहाँ पे टच करेंगे। उसकी यहाँ आपका जो स्कूल है वो दिखा देगा। अभी ये अपडेट नहीं हो रहा है इसलिए नहीं दिखा रहा। तो उसमें हाँ, अब देखिए ये स्कूल हमारे खुल गए हैं। इसमें स्कूल नेम है और साथ में स्कूल कोड दिया गया है। आप अगर इसमें अपने स्कूल का नाम नहीं ढूंढ पाते हैं तो आप यहाँ ऊपर सर्च करके अपने अपना स्कूल कोड जो टीचर्स आपको बता देंगे तो वो स्कूल कोड यहाँ पर सर्च करके आप अपना स्कूल भी ढूंढ सकते हैं। फिर आपने उसको टच कर देना है। उसके बाद सिलेक्ट क्लास, जो आपकी क्लास है वो आपने सिलेक्ट कर लेनी है। फिर उसके बाद है आपका नेम, आपने अपना नेम सिलेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ जो आपके विद्यालय में लिखी हुई है, जो वही आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालनी है। अगर ये बार बार गलत बता रहा है तो आप अपने टीचर से पूछकर अपनी डेट ऑफ बर्थ है जो वो ठीक कर सकते हैं। तो इसमें डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे। अब डेट ऑफ बर्थ डाल के ये ये फॉर्म हमारा पूरा फिल करने के बाद नीचे जो ये कंटिन्यू दिया गया है, यहाँ पर आपको क्या करना है, टच करना है। इसके टच करने के बाद ये आपका यहाँ पर इंटरफेस है जो आगे खुल जाएगा। यहाँ पे आपका नाम दिया गया है और यहाँ नीचे ऐसा ये नाम है, ये एस आर एन नंबर है। तो इसके बाद फिर आपने देखना है कि जो हमारा सर्वे है, Mega survey, वो हमने कैसे करना है शुरू। यहाँ तक मैंने आपको प्रोसीजर बता दिया कि आपने अपना लॉगिन कैसे करना है। अब हम यहाँ सीखेंगे कि हमें अपना जो Mega survey है वो attempt कैसे करना है। तो यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन दिए गए हैं। ये नीचे जो ऑप्शन है ये आपको पता ही है, ये वीडियोज़ हैं, आपने देखी होगी उसमें। और फिर लर्निंग मटेरियल जो स्टडी के लिए होता है वो है। फिर यहाँ पे ऊपर देखिए इसमें यहाँ दिया गया है वीकली लर्निंग शेड्यूल है और ये प्रैक्टिस असेसमेंट है। अब हम यहाँ पे अगर टच करके देखेंगे ये तो हमारा शेड्यूल आ गया। उसके बाद जो दूसरा ऑप्शन है प्रैक्टिस असेसमेंट वाला, यहाँ पे टच करेंगे तो यहाँ पे इसने दिखाया हुआ है कि जो Mega survey है जो वो 10 से 12 जुलाई वाला, तो यहाँ पे नोट दिया गया है कि to participate in mega survey please go to active survey section. तो आपने क्या करना है, Mega survey में भाग लेने के लिए एक्टिव सर्वे में जाएं। तो आपको ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करना। तो ऊपर जो यहाँ पे आपका जो एक्टिव सर्वे दिया गया है ये दिख रहा है, इसके ऊपर आपको टच करना है। टच करने के बाद आपका ये Mega survey है यहाँ पे दिखा भी रहा है। ऊपर कोई तो हमारी जो मैथ ये मैथमेटिक्स का जो कोई हमारा टॉपिक है वो दिखा रहा है। नीचे जो आप देख रहे हैं यहाँ पे Mega survey वन। तो इसमें अब आप क्या करेंगे, इसमें भाग लेने के लिए आ, एक और चीज़ इसके अंदर ध्यान देने की है। आप यहाँ पे देखें, इसमें जो हमारा यहाँ दिया हुआ नीचे, इसमें देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये एक्सपायर इन 18 आवर्स की जो Mega survey है वो ओनली हमारा के लिए है। तो जो एक इसके बाद अगर आप इसको कल परसों करना चाहेंगे तो वो आप नहीं कर पाएंगे, तो आपको अभी इसको attempt करना है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे दिख रहा है attempt now, इसके ऊपर टच कर देंगे। देखिए अभी क्या हो गया, अभी हमारा जो Mega survey है वो खुल गया है। इसमें जो आपने जितना सिलेबस किया है उसी सिलेबस के अनुसार यहाँ पर सभी सब्जेक्ट के पाँच पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं। देखिए थर्ड और फोर्थ जो क्लास है, फिफ्थ है हमारी, उसके अंदर क्या है, उसके अंदर ये आता है कि भाई चार सब्जेक्ट हैं, चारों सब्जेक्ट के पाँच पाँच क्वेश्चन इसके अंदर यहाँ पर दिए गए हैं। आप देख रहे हैं ना कि भाई थर्टीन फोर्टीन ये क्वेश्चन सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन हैं, तो टोटल क्वेश्चन हमारे ट्वेंटी हैं, बीस क्वेश्चन हैं। तो हम इसको कैसे करेंगे, हम जैसे हम दूसरे एक्टिव सर्वे करते थे वैसे ये क्वेश्चन नंबर एक है, कै जमा मैं जमा ले क्या बन गया, क्या बन गया। तो उसमें जो भी आपको ठीक लगता है उसके ऊपर आप क्या करेंगे, उसके ऊपर आप टच करेंगे। टच करने के बाद ये हमारा आंसर है वो लॉक हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से आप सारे जो क्वेश्चन हैं सभी क्वेश्चन को इस तरह से ये पढ़ के अच्छी तरह से ध्यान से पढ़ना है और ध्यान से पढ़ के चार ऑप्शन नीचे दिए गए हैं, चारों ऑप्शनों में से एक ऑप्शन आपने चूज़ करना है, करना है और टच करने के बाद क्या हो, हो जाएगा, वो हमारा इसमें सेव हो जाएगा। और उसके बाद क्या करना है, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ के और उनके ऑप्शन को जो चार ऑप्शन इसके अंदर दिए गए हैं उनमें से एक ऑप्शन को चूज़ करके जब ये हो जाए कि हमारे सभी बीस के बीस क्वेश्चन हो गए, तब हमने लास्ट में क्या करना है, तब हमने नीचे जो सबमिट सर्वे लिखा हुआ है उसको टच करके हमारे सर्वे को सबमिट कर देना है। जब तक आप यहाँ पे टच नहीं करोगे तब तक हमारा सर्वे सबमिट नहीं होगा। और एक और बात बच्चों कि इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपने छोड़ दिया या सारे क्वेश्चन छोड़ दिया, अभी मैं इसको टच नहीं कर रहा, अभी अगर मैंने टच कर दिया तो ऐसे ही ये सबमिट हो जाएगा और मार्क्स जीरो आएंगे अगर हमने एक भी क्वेश्चन attempt नहीं किया। जितने क्वेश्चन हमने attempt किए हैं उतने ही क्वेश्चंस में से मार्क्स आएंगे। तो बच्चों ध्यान से इसको करना है। और इसके अंदर क्या है, इसमें एक एक चीज़ है जो वो ध्यान से देखनी है, एक एक क्वेश्चन ध्यान से देखना है। तो all the best for exam. Okay children, thanks for watching my video.